हेलो दोस्तों, welcome to my channel fit and flexible. मैं मनीषा कुबल इस चैनल पर हर ट्यूसडे एंड फ्राइडे कुकिंग और एक्सरसाइज के वीडियोस अपलोड करती हूँ। हमें टेस्ट भी चाहिए और वज़न भी नहीं बढ़ना चाहिए, तो चलो आज बनाते हैं कुछ हेल्दी ब्रेकफास्ट। आज हम मूंग का चीला बनाएंगे। मूंग का चीला बनाने के लिए हमें एक चम्मच ज़ीरा, दो कटोरी मूंग भिगाए हुए, पाव चम्मच हींग, दस पंद्रह काली मिर्च, पुदीने के पत्ते, हरी मिर्च तीन चार, कद्दूकस किए हुए दो गाजर, थोड़ा कड़ी पत्ता, हल्दी आधा चम्मच, नमक टेस्ट अनुसार और अदरक लहसुन पेस्ट। देखिए ये सब मैं अभी मिक्सी के जार में डालूंगी। ये मैंने भिगाए हुए मूंग लिए हैं दो कटोरी। टेस्ट के लिए थोड़े पुदीने के पत्ते, हरी मिर्च ली है मैंने, ये हम अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो छोटे गाजर लिए हैं कद्दूकस करके। कड़ी पत्ता हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है, इसीलिए मैं कड़ी पत्ता भी इसमें ऐड कर रही हूँ। अदरक लहसुन की पेस्ट ली है मैंने, स्वादानुसार नमक लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और एक चम्मच जीरा लिया है, पाव चम्मच हींग और दस पंद्रह काली मिर्च लिए हैं। एक छोटी कटोरी इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ और इसे अभी पीस लूँगी। इसे एकदम बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। देखिए इस तरह। ये मिश्रण अभी मैं बाउल में निकाल लूँगी और उसमें दो प्याज एकदम बारीक काट के ऐड करूँगी। इसको अच्छे से मिला लूँगी और बीस मिनट के लिए मैं बाजू में रख दूँगी ढककर। अभी बीस मिनट हो चुके हैं। गैस पे मैंने कास्ट आयरन का तवा रखा है। देखिए ये मिक्सचर मेरा अभी थोड़ा गाढ़ा दिख रहा है। मैं इसमें वापस से छोटी कटोरी में पानी लेके डाल रही हूँ। ज़्यादा पतला नहीं बनाना। देखिए अभी अपना तवा गर्म हो चुका है। अभी इसमें मैं हल्का हल्का तेल छोड़ूंगी। ये कास्ट आयरन का तवा है, इसीलिए इसमें फर्स्ट टाइम अच्छा सा तेल लगाना पड़ता है। टिश्यू पेपर से मैं तेल को फैला रही हूँ। अभी तवे पे एक चम्मच बैटर लिया है मैंने और हल्के हाथ से उसे गोल गोल घुमा के फैलाना है। हाथ एकदम हल्का रखना है, यह हमें जाड़ा नहीं बनाना है, हल्का सा पतला ही रहेगा ये। मैंने इसे चम्मच के सहारे अच्छे से पतला बना लिया है।
देखिए अभी इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। जैसे ही कलर चेंज हो रहा है वैसे ही मैं इसमें अभी धीरे धीरे हल्का सा तेल डालूँगी। ध्यान रहे तेल कम यूज़ करें। मीडियम टू स्लो गैस पे इसे ढक कर दो से ढाई मिनट तक पकने देना है। अगर स्लो गैस पे बनाते हैं तो ही ये क्रिस्पी होता है। फास्ट गैस पे ये इतने अच्छे नहीं बनते हैं। इसका लीड हटा के अभी देखेंगे नीचे से हुआ है कि नहीं हुआ है। इसका कलर अच्छे से चेंज होना चाहिए नीचे। देखिए दिख रहा है इसका कलर अच्छा सा ब्राउन हो गया है, एकदम मस्त कलर आया है। तवे को मैं हिला हिला के उसको सेक रही हूँ ताकि सब जगह से ये अच्छे से कलर पकड़ ले। दूसरी साइड से भी मैंने डेढ़ दो मिनट रखा है इसे। अब ये मैं कोकोनट ऑयल है एकदम हल्का सा टेस्ट के लिए ऊपर से ले रही हूँ। ये खाने वाला कोकोनट ऑयल है, कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल, जो बालों को लगाते हैं वो वाला नहीं है, ध्यान रखना। ये ऑयल हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। वैसे तो अभी ये पूरा हो चुका है पक के, लेकिन मैं थोड़ा क्रिस्पी बनाने के लिए इसे और थोड़ी देर गैस पे रखूँगी और साइड साइड से दबा दबा के इसे सेक रही हूँ ताकि वो अच्छे से थोड़ा क्रिस्पी बने। एकदम भी क्रिस्पी नहीं बनता है, लेकिन ऐसे वाला मेरे घर में पसंद आता है, थोड़ा हल्का क्रिस्पी। अभी ये गैस से उतारने के लिए रेडी हो चुका है। अब मैं इसे अपने प्लेट में उतारती हूँ। अगर आपको मोटा चीला पसंद है तो आप थोड़ा मोटा भी डाल के खा सकते हो, मेरे घर में पतला पसंद करते हैं। दूसरा चीला डालने के लिए हमें पहले तवा साफ़ कर लेना बहुत ज़रूरी है। टिश्यू पेपर से ये मैं तवा पोंछ रही हूँ। अभी मैंने एक चम्मच बैटर लिया है यहाँ पे। अभी इसे हल्के हाथ से आपको एक बार और ये डाल के दिखा रही हूँ कैसे धीरे धीरे इसे फैलाना है। एकदम हल्का हाथ रखना है और एकदम हल्के हाथ से ही इसे जहाँ जहाँ जाड़ा दिख रहा है वहाँ उसे पतला पतला बनाना है। देखिए एकदम हल्का हाथ है मेरा, हो गया पतला ये पूरा। आप भी ये चीला ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना आपका चीला कैसे बना है और आपको टेस्ट में कैसे लगा। अब मैं इसी तरह बाकी के चीला भी बना लेती हूँ।
चलो आइए ब्रेकफास्ट करने, अपना ब्रेकफास्ट रेडी है। ये आप किसी भी चटनी के साथ, अचार के साथ या सॉस के साथ खा सकते हो या फिर ऐसे ही खा सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। और हाँ, इस रेसिपी से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।